Hello my dear students, today we are going to start our new lesson that is lesson number 11 named Heaven and Hell that is given on page number 76 on your book. That is a story. तो ये जो आपका लेसन है स्टूडेंट्स वो एक स्टोरी है और इसमें जो नेम है आपके लेसन का Heaven and Hell तो हेवन मीन्स होता है स्वर्ग और हेल मीन्स नर्क। तो ये जो हमारी स्टोरी स्वर्ग और नर्क के बारे में ही है। तो हम लेसन को स्टार्ट करते हैं। One day all the ministers of Krishnadev Rai's court were chatting among themselves. एक बार की बात है, जब कृष्णदेव राय मतलब उस राज्य के वो राजा रहते हैं तो वो अपने मिनिस्टर्स अपने मंत्रियों के साथ आपस में बातें करते चैटिंग मीन्स बातें करना। The topic veered towards heaven. Only if you are pious and donate generously to temple charities can you ever hope to go to heaven, they all felt. तो जो वो टॉपिक था उनकी बात करने का, वो क्या टॉपिक था? स्वर्ग के बारे में, है ना। वो जो टॉपिक था वो स्वर्ग पे चला गया, है ना। वियर्ड है ना, मतलब वो टॉपिक वहीं पर जाकर रुक गया और सभी आपस में बात कर रहे थे। तो वो टॉपिक जैसे ही निकला तो उन्होंने बोला कि अगर आप पवित्र हैं, पायस का मतलब क्या होता है? पवित्र, है ना। और अगर आप दान कर रहे हैं, डोनेट करने वाले हैं, जो उदारता से दान करते हैं, है ना, और जो जो लोग उदारता से दान करते हैं, जो पवित्र होते हैं, तो वो क्या आशा करते हैं, उनको क्या फीलिंग होती है? उनको स्वर्ग जैसी फीलिंग होती है। तो वो आपस में ऐसी उनकी बातें चल चल रही होती है। I don't agree with you Tenali Rama broke in. तो सब जब आपस में बातें कर रहे होते दरबारी मंत्री मिनिस्टर्स, तो वहाँ पर एकदम से तेनाली रामा उनकी बात को तोड़ देते हैं और वो क्या बोलते हैं कि मैं आप सबके साथ एग्री नहीं हूँ। मतलब उन्होंने क्या बताया था कि कोई दान करता है उदारता से, है ना, और कोई पवित्र होता है तो मतलब वो जो फीलिंग होती है वो उनकी स्वर्ग वाली होती है। तो तेनाली रामा उनकी बात को काट देते हैं। Do you ever agree with anyone jeered Swami a particularly jealous courtier. तो वहाँ पर एक और दरबार दरबारी होता है जिस जो तेनाली रामा से जल जेलस होता है ना, मतलब जो जलता है, तो एकदम से खड़ा हो जाता है, जिसका नाम क्या होता है? स्वामी। तो वो बोलता है कि मैं तो do you ever agree with anyone, कि वो एक बोलता है कि मैं तुम्हारे साथ नहीं हूँ मतलब वो उसे जेलस होता है इसलिए। Tenali ignored him and continued तो तेनाली जो होते हैं, तेनाली रामा जो होते हैं, वो उनको इग्नोर कर देते हैं, उन पर ध्यान नहीं देते और अपनी बात को कंटिन्यू करते हैं। और आगे बोलते हैं I believed that heaven and hell both exist right here on the earth तो वो बोलते हैं कि मैं तो बिलीव करता हूँ, मैं तो विश्वास करता हूँ कि जो Heaven and Hell दोनों चीज़ें जो है वो अर्थ पर है मतलब यहीं पर है। एवरीवन लव्ड तो उनकी बातें सुनकर सभी लोग वहाँ पर हँसते हैं। Whoever had heard to heaven on the earth or hell either तो सब हँसते हैं और आपस में बातें करते हैं कि ऐसा किसने सुना है कि पृथ्वी पर ही स्वर्ग और नर्क दोनों हैं और हंसने लगते हैं। बट कृष्णदेव राय जो राजा थे वहाँ के Krishnadev Rai who was listening to the conversation वो सारी कन्वर्सेशन जो भी बातचीत उनके हो रही थी, उनको सुन रहे थे और उन्होंने फिर कहा said Tenali that is an arguable statement to make और तेनाली को बोल रामा को बोलते हैं वो कि ये तो एक आर्ग्यूएबल स्टेटमेंट तुमने बना दिया मतलब बहस करने वाला विषय बन गया। Can you show us heaven or hell on the earth तो वो तेनाली रामा को बोलते कि क्या तुम्हें मुझे या हम सभी को हेवन और हेल जो स्वर्ग और नर्क है वो इस अर्थ पर दिखा सकते हो? Sure my lord Tenali agreed I can tell you how to look for it but everyone has to find it for himself तो बोलते श्योर मतलब निश्चित ही my Lord मतलब मेरे भगवान, वो राजा को बोलते हैं कि मैं आपको दिखा सकता हूँ। उसको एग्री हो जाते तेनाली रामा और वो आगे बोलते हैं कि मैं कर सकता हूँ, पर इसके लिए मुझे दिखाना पड़ेगा और सभी को ढूंढना पड़ेगा। Well who will go first तो वो बोलते हैं कि इसे दिखाने के लिए कौन सबसे पहले जाएगा, कौन वहाँ जाना चाहता है मतलब उसे देखना पड़ेगा कहाँ पर नर्क है और कहाँ पर स्वर्ग है। On hearing the king's words everyone moved backwards so Tenali spoke up why don't we send Swami तो सबने जैसे ही तेनाली रामा के वर्ड्स सुने, शब्दों को सुना तो सभी क्या होते हैं, पीछे चले जाते हैं। मतलब कोई जाना नहीं चाहता है तेनाली राम की बात को सुनकर, कौन ढूंढना चाहता है तो उनको ढूँढने नहीं जाना होता है। लेकिन फिर तेनाली रामा एकदम से बोलते हैं कि हम स्वामी को ही भेजते हैं, जो उनसे जेलस था उस कोर्ट में। स्वामी वाज इरिटेड, स्वामी जो था चिढ़ने लगा एकदम से, बट कुडंट से नो, लेकिन फिर भी उसने कुछ नहीं कहा। So how do I go about it, he asked.
reluctantly. तो फिर उसने बोला कि मुझे कहाँ जाना होगा, और वो बिल्कुल उसके अंदर मतलब ये रेल्यूकेंटली का मतलब होता है इच्छा नहीं थी उसकी, लेकिन फिर भी बोलता है मुझे कहाँ जाना होगा। You need to go through the city disguised of course Tenali said. Disguised as what? तो तेनाली रामा बोलते हैं कि तुम्हें सिटी में जाना है और वहाँ पर डिस्गाइज, डिस्गाइज्ड मतलब उन्हें रूप बदल कर जाना होता है ताकि उसे कोई पहचान नहीं सके। तो वो तेनाली ने उसको बोला कि तुमको डिस्गाइज्ड मतलब रूप बदल कर जाना है। तो वो बोलता है डिस्गाइज्ड क्यों? ओ anything a beggar may be the courtiers laughed. तो उसने बोला कि तुम्हें एक बेगर बनकर जाना है। तो सारे जो कोर्टियर्स जो दरबारी होते हैं वो क्या करने लगते हैं, हंसने लगते हैं सब कि उसे भिखारी बनकर जाना होता है। Swami was really annoyed. How annoyed now, but he had no choice. तो स्वामी जो था वो चिढ़ जाता है अब तो, लेकिन उसके पास कोई चॉइस नहीं होती है। So he dressed in some rags and with a stone bowl in hand set out across the city. तो फिर वो क्या करता है, फटे पुराने रैग्स का मतलब फटे पुराने कपड़े होते हैं उनको वो पहन लेता है और एक स्टोन बाउल, एक पत्थर का जो बाउल होता है कटोरा, वो हाथ में ले लेता है कटोरे को, और फिर वो सिटी के अंदर चले जाता है, पार करता हुआ निकल जाता है। For an entire day he roamed on the streets. वो पूरे दिन उस सिटी की गलियों में घूमता, स्ट्रीट्स यानी गलियाँ। In the evening when he returned he was tired and hungry. और जब शाम होती है और जैसे ही वो घर आता है तो क्या होता है, वो बहुत थक जाता है, टायर्ड यानी थकना, और हंग्री भूखा भी रहता है क्योंकि खाना भी नहीं मिलता है उसे। पूरे दिन वो घूमता है सिटी में। Well did you find either heaven or hell the king asked. तो जैसे ही वो दरबार में आता है तो उनसे राजा पूछते हैं कि क्या तुमने हेवन और हेल ढूंढा, मतलब स्वर्ग और नर्क तुम्हें मिला। What heaven what hell, I did not see any such thing. तो वो बोलता है कि क्या हेवन, कौन सा स्वर्ग और कौन सा नर्क, मुझे वहाँ पर कुछ भी नहीं दिखाई दिया, मुझे कुछ नहीं मिला। Tenali has been lying through his teeth. और वो बोलता है कि तेनाली जो है ये तो झूठ बोल रहा है। He did this because he does not like me. और उसने ऐसा इसलिए किया क्योंकि वो मुझे पसंद नहीं करता। मतलब वो जो स्वामी है राजा से उसकी शिकायत करता है कि इसने झूठ बोला था, ऐसा कुछ भी नहीं हुआ और ये तो मुझे परेशान करना चाह रहा था क्योंकि ये मुझे पसंद नहीं करता। I roamed the whole day and all I have to show is some stale bread and some small coins. और फिर आगे वो बताता है राजा को कि मैं पूरे दिन रोम्ड यानी घूमना, पूरे दिन मैं सिटी में घूमा और मुझे वहाँ पर क्या मिले, कुछ ब्रेड के ब्रेड मिले, मतलब ब्रेड के टुकड़े मिले और कुछ कॉइन्स मिले।
ही रिप्लाइड एंग्रीली और ऐसा उसने गुस्से में सब कुछ राजा को बताया। Cool down brother Tenali tried to calm him तो तेनाली है, तेनाली रामा उसको बोलता है कि कूल डाउन मतलब शांत हो जाओ और वो उसको बोलता है कि धीरज रखो, काम यानी शांति है ना तो वो उसको कोशिश करता है शांत करने की। You say you didn't see heaven or hell तो तुमने जैसा कहा कि तुमने हेवन और हेल दोनों नहीं देखा। But you must have seen other things during the day तो तेनाली रामा अपने बात को आगे रखते हुए बोलते हैं, लेकिन तुमने बहुत सारी चीज़ देखी होगी ड्यूरिंग the day मतलब पूरे दिन में तुमने कुछ और भी देखा होगा। ऑफ़ कोर्स स्वामी स्नैप्ड तो बोलता है, क्यों नहीं? है ना, मैंने देखा। और ज़ोर से बोलता है वो, चिढ़कर बोलता है मतलब स्नैप्ड ने चिढ़ जाता है, चिल्लाकर वो उसको बोलता है हाँ मैंने देखा है। I saw a husband beating his wife मैंने देखा कि एक हस्बैंड अपनी वाइफ को पीट रहा है। I saw their children crying और ये भी देखा मैंने कि उसके बच्चे जो हैं चिल्ला रहे हैं, रो रहे हैं। Oh my head still hurts from all that rackets और उसने बोला कि ये सब देखकर और वो उसे चोट भी पहुँचा रहे थे और वो ज़ोर की आवाज़ भी निकाल रहे थे रैकेट से नहीं, ज़ोर से लाउडली चिल्लाना तो वो बच्चे जो हैं चिल्ला रहे थे और उस, वो बोल रहा था कि मुझे भी ये देख के बड़ा हर्ट हो रहा था। What else did you see तो तुमने क्या देखा वहाँ पर? I saw another couple और क्या देखा? तेनाली रामा उससे पूछते हैं तो वो बोलता है कि मैंने एक और कपल को देखा, है ना कपल में पति पत्नी। तो विथ their old parents जो कि अपने ओल्ड पेरेंट्स अपने माता पिता के साथ बैठे हुए थे, बुज़ुर्ग के साथ। They were kind enough to share their lunch with me और वो जो थे, उनका लंच शेयर कर रहे थे मतलब वो आपस सब साथ में बैठकर और खाना खा रहे थे, लंच ले रहे थे। तो ये भी उन्होंने देखा। So you di did see heaven and hell Tenali proclaimed. Families where you saw love and kindness that was heaven. तो फिर तेनालीराम अपनी बात को आगे रखते हुए बोलते हैं कि मतलब तुमने तो स्वर्ग और नर्क दोनों देख लिया और वो अपनी बात को साबित कर देते हैं। है ना, प्रोक्लेम्ड है ना, वो पूरे राज दरबार में अपनी बात को बताते हैं। और क्या बताते हैं कि families where you saw love and kindness, ऐसी फैमिलीज़ जहाँ पर प्यार होती है, दया, प्यार होता है, दया होती है, that was heaven, मतलब वहाँ स्वर्ग है, वो फैमिली जो है स्वर्ग है। But place where there was nothing except anger, resentment, violence and grief, those families had created their own hell. और ऐसे प्लेस जहाँ पर क्या होता है, गुस्सा होता है, ठीक है ना, रेसेंटमेंट मतलब नाराज़गी होती है, वॉयलेंस यानी जहाँ हिंसा होती है, ग्रीफ यानी जहाँ दुखी दुख होता है, है ना, सभी दुखी होते हैं। तो ऐसी फैमिली क्या क्रिएट कर लेती है, वो अपने खुद का नर्क बना लेती है। The courtiers couldn't but agree, जो दरबारी थे वो समझ सही नहीं सके, लेकिन फिर भी वो एग्री हो गए। मतलब तेनाली रामा ने जैसा बोला था कि हेवन और हेल कहाँ होता है, वो सब कुछ शो हो रहा था। तो स्टूडेंट्स यहाँ पर हमारा लेसन फिनिश होता है। ये स्टोरी थी आपके हेवन और हेल की, है ना, कहाँ पर हेवन होता है और कहाँ पर हेल होता है। Okay okay students, bye.